Now students लेते हैं अब हम लोग, देखिए ये carry out the following activity, ये एक्टिविटी हो सके तो स्कूल में बोलिए टीचर को कराएंगे, ठीक है, तभी आपको फील आएगा, बट मैं आपको बता दूं, कह रहा है कि take 2 gram of barium hydroxide. अब देखो barium hydroxide का फॉर्मूला कैसे बनेगा बच्चों, बेरियम पे होता है 2 प्लस चार्ज, याद रखिएगा, ठीक है, कैल्शियम पे 2 प्लस होता है, ठीक, मैग्नीशियम पे 2 प्लस चार्ज होता है, बेरियम पे भी 2 प्लस चार्ज होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से बेरियम पे होता है आपका कितना, 2 प्लस चार्ज, और हाइड्रोक्साइड मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इस क्लास में, सो बी ए टू प्लस और हाइड्रोक्साइड होता है आपका O H minus. O H minus को क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्साइड। चलो barium hydroxide का फॉर्मूला बनाओ किस तरीके से, ये 2 इधर जाएगा, माइनस वन कमा वन इधर आएगा, तो बी ए के नीचे हो जाएगा 1 और ओ एच का होल ट्वाइस हो जाएगा। ये लीजिए 1 तो लिखा नहीं जाता है, तो आंसर आएगा क्या, B A O H whole twice. इस तरीके से बच्चों barium hydroxide क्या है आपका फॉर्मूला है, sorry B A H whole twice क्या आपका फॉर्मूला है barium hydroxide का। तो ये लीजिए, ये हो गया आपका B A O H whole twice, ठीक है बच्चों। ओके, यहाँ फिजिकल स्टेट्स हम नहीं लिख रहे हैं, एक्वस होता है ये, जैसे हम आपको बस रिएक्शन दिखा दे रहे हैं। और प्लस किस क्या करना है इसके साथ, 1 ग्राम ammonium chloride इसमें डालना है। तो ammonium chloride का फॉर्मूला क्या होगा बच्चों, ध्यान से चेक करो। देखो ammonium chloride का formula N H three ammonia gas होती है, सुन लो पहले, एन एच थ्री क्या होती है, अमोनिया गैस। ये क्या है आपकी अमोनिया गैस है, कंफ्यूज मत हो जाना, कई बार बता चुका हूं, ठीक। और सुनो, अगर एन एच फोर प्लस लिखा है कहीं तो ये क्या है, अमोनियम आयन है। क्या है ये, अमोनियम आयन है, अमोनियम, अमोनियम आयन है, कंफ्यूज मत होना। एन एच थ्री मतलब अमोनिया गैस और एन एच फोर प्लस लिखा है तो अमोनियम आयन है, ये आयन है। अभी हमें क्या बनाना है, ammonium chloride बनाना है, तो आपको अमोनियम ले लो और क्लोराइड ले लो, ठीक है ना। चलो ले लो, तो अमोनियम एन एच फोर प्लस और क्लोराइड होता है सी एल माइनस, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो ये प्लस वन है, माइनस वन है, कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आएगा, एन एच फोर सी एल, लो एन एच फोर सी एल, ठीक। ammonium chloride का फॉर्मूला क्या हो गया, एन एच फोर सी एल है। तो barium hydroxide में क्या करना है हमको, ammonium chloride लगाना है, लगा दोगे, एरो लगाओ, अब प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो प्रोडक्ट कैसे बनेगा, प्रोडक्ट कैसे बनेगा वो मैं आपको बताता हूँ। कह रहा है कि with the help of a glass rod, इसको अच्छी तरीके से हिलाते रहो, इस मिक्सचर को इस तरीके से हिलाते रहो टेस्ट ट्यूब में। क्या लिया, barium hydroxide ammonium chloride से, इसको ग्लास रॉड होती है ना लैब में, उसमें उससे लेके टेस्ट ट्यूब में ऐसे स्टिर करते रहेंगे, हिलाते रहेंगे। ये लीजिए, ये ग्लास रॉड है और इसको इस तरीके से स्टिर करते रहेंगे, ठीक। चलो अब प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो प्रोडक्ट बनाने के लिए मैं आपको बता दूं बच्चों, देखो कुछ नहीं करना है आपको। ये देखिए barium hydroxide कैसे बना था, B A two plus ion से, ठीक, और ओ एच माइनस आयन से, हाइड्रोक्साइड आयन से, ठीक। इसी तरीके से ammonium chloride आपका किससे बना था, ammonium chloride आपका बना था किससे, एन एच फोर प्लस से, ठीक है, एन एच फोर प्लस से और सी एल माइनस से। तो कुछ नहीं करना है, यहाँ वाला जो कैटायन है इसके एनायन से जोड़ दो, कैटायन मतलब पॉजिटिव आयन, एनायन मतलब नेगेटिव आयन। ये कैटायन है एन एच फोर प्लस, प्लस है, कैटायन है, और यहाँ पर क्या है ओ एच माइनस यानी कि एनायन है, इसको इससे जोड़ दो और इसको इससे जोड़ दो, लो खत्म, ठीक। बी ए टू प्लस और सी एल माइनस, तो प्रोडक्ट आपको क्या बनेगा, क्यों रिएक्शन बता रहा हूं मैं, क्योंकि एग्जाम में आपसे रिएक्शन के साथ पूछेगा सेम सवाल, ठीक है बच्चों। तो बी ए टू प्लस और सी एल माइनस जोड़ो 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 जोड़ो, यहाँ पे आ जाओ, B A two plus, ठीक, और सी एल माइनस जोड़ दो इसको, टू इधर जाएगा, इसका वन इधर आएगा, तो बी ए के नीचे क्या आ जाएगा टू, और सी एल के नीचे क्या आ जाएगा, sorry I am very sorry, B A के नीचे क्या आ जाएगा, माइनस वन का मतलब वन, वन, और सी एल के नीचे क्या आएगा टू, वन तो लिखा नहीं जाता है तो इस वन को हटा देंगे, तो यहाँ से आंसर क्या आएगा B A C L two. अब ये कौन कौन से आयन से मिलकर बना है, बेरियम और क्लोराइड, तो नाम क्या पड़ेगा बेरियम क्लोराइड। तो एक प्रोडक्ट तो आपका क्या बनेगा barium chloride B A C L two, और प्लस अब एन एच फोर प्लस को ओ एच माइनस से जोड़ दो, एन एच फोर प्लस को ओ एच माइनस से जोड़ दो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आ जाओ, एन एच फोर प्लस यानी कि अमोनियम आयन और ओ एच माइनस है यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन, प्लस वन से माइनस वन कैंसिल हो जाएगा और सिंपल आपका आंसर आ जाएगा N H four O H, ammonium hydroxide नाम इसका है। तो इस तरीके से ये आपका प्रोडक्ट बन गया। अब इसको बैलेंस कर लो। फिर एक बात आपको बताता हूँ, क्योंकि इन्होंने हमसे क्वेश्चन पूछा है कि टेस्ट ट्यूब का जब ये रिएक्शन हो जाती है तो टेस्ट ट्यूब से जब टेस्ट ट्यूब को जब आप अपने पाम से, हथेली से, ये टेस्ट ट्यूब है, इसको ऐसा टच करोगे तो क्या होगा, मैं बता दूं, इस, इस रिएक्शन में आपको ठंडा लगेगा, टेस्ट ट्यूब आपको कोल्ड लगेगी, ठंडी लगेगी। बच्चों कॉपी में नोट लगाएं, ये टेस्ट ट्यूब है और इसको हमने पकड़ा, टेस्ट ट्यूब में क्या क्या डाला था हमने, barium hydroxide और ammonium chloride. जब इनकी रिएक्शन हो जाएगी क्या बनेगा, बेरियम क्लोराइड और ammonium hydroxide बनेगा, ठीक। और ऐसा टच करोगे तो आपको ये कूल लगेगी, ठंडी लगेगी, कोल्ड लगेगी, कोल्ड हो जाएगा, इसका टेम्परेचर गिर जाएगा। सुन लो ध्यान से, होता क्या है मैं आपको बताऊं कि ये दोनों जो कंपाउंड है barium hydroxide और ammonium क्लोराइड, ठीक है बच्चों, ये आपस में रिएक्ट करने के लिए एनर्जी चाहते हैं। क्या चाहते हैं, एनर्जी चाहते हैं। अब आपने हीट वीट तो दी नहीं इसको, तो ये क्या करेगा, ये आसपास से सराउंडिंग से एनर्जी ले लेता है। कहां से लेगा सराउंडिंग से, सोचो, ये टेस्ट ट्यूब से ले लेगा। भाई टेस्ट ट्यूब में ही तो रखा हुआ है, टेस्ट ट्यूब में ही तो रखा हुआ है क्या, barium hydroxide, ये लीजिए B A O H whole twice, ये टेस्ट ट्यूब में ही तो है, ammonium hydroxide N H four O H, ठीक है। तो इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं, ये टेस्ट ट्यूब की वॉल्स जो हैं, टेस्ट ट्यूब की जो दीवारें हैं ग्लास की बनी है, उन उस ग्लास के जो मॉलिक्यूल्स एटम होंगे सब बोलेंगे भैया एनर्जी दो, एनर्जी दो, एनर्जी दो। आपने रेफ्रिजरेटर देखा है अपने घर में? यस सर। क्या करता है वो बताओ? आपने उसमें सब्जियां रखी, ठंडी हो जाती है, पानी रखा, ठंडा हो जाता है। रेफ्रिजरेटर क्या करता है, हीट कंटेंट को निकालता है उसमें से, हीट कंटेंट को निकालता है। आपके जो पानी होता है, पानी कोल्ड ड्रिंक, उसमें से हीट बाहर निकाल के बाहर फेंकता है, उसका जो कंप्रेसर होता है, ठीक। यानी कि वो सिस्टम से हीट क्या कर रहा है, निकाल रहा है, तो सिस्टम ठंडा हो जाता है, पानी ठंडा होता है। यही काम तो यहां पर हो रहा है। ये दोनों मिलके आपस में रिएक्ट करने के लिए इनको एनर्जी चाहिए होती है, तो ये एनर्जी कहां से लेके आएंगे सोचो, ये टेस्ट ट्यूब की वॉल से लेके आएंगे, सराउंडिंग से, आसपास से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं, तो आसपास का वातावरण ठंडा हो जाएगा। ध्यान से सुनो, यानी कि टेस्ट ट्यूब टच करने में ठंडी, भैया टेस्ट ट्यूब से हीट कंटेंट निकाल लिया उसकी दीवार से, किसने, इन लोगों ने, और उस हीट की हेल्प से, हीट क्या है, एनर्जी का फॉर्म है, ठीक है, तो उस हीट से इन्होंने रिएक्शन कर ली, क्या दिक्कत है, वो हीट कहाँ चली गई रिएक्शन करने में, तो आसपास का एनवायरनमेंट ठंडा हो जाएगा, ठीक। तो एक तो इन दोनों ने हीट एब्जॉर्ब करी है, जब भी हीट एब्जॉर्ब होती है तो बच्चों वो रिएक्शन कौन सी होती है, endothermic reaction होती है। तो ये किसका एग्जाम्पल है, इन्होंने पूछा exothermic है कि एंडोथर्मिक, तो जवाब है endothermic है, ओके।
आसपास से हीट इन्होंने एब्जॉर्ब कर ली, और जब एब्जॉर्ब कर ली तो टच करोगे तो हमें टेस्ट ट्यूब कैसी लगेगी, टेस्ट ट्यूब हमें कोल्ड लगेगी, ठंडी लगेगी, यानी कि वहां पे टेम्परेचर क्या करेगा, टी का मतलब टेम्परेचर डिक्रीज कर जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब बैलेंस वैलेंस करना हो तो बैलेंस कर लो। देखो कैसे बैलेंस करेंगे, बहुत आसानी से। देखो यहाँ पर क्या है, इस OH को ऐसे ब्रैकेट में ले लो, इस OH को ब्रैकेट में ले लो। क्यों सर? ये पूरा OH एक साथ आप देखो, पूरा OH, इधर एक OH है और इधर देखो OH के नीचे 2 लिखा है, यानी कि इधर OH कितने हैं, 2 है, तो आपको OH 2 करना पड़ेगा। उसके लिए आपको यहाँ पे आप 2 नहीं लगा सकते हो ना, नीचे आप 2 नहीं लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि इससे ammonium hydroxide का फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो बस इसको ऐसे करके ब्रैकेट में लो और इस OH को 2 करने के लिए यहाँ पे कोफिशिएंट 2 लगा दिया। इससे क्या फायदा है, इससे ही फायदा है OH कितने हो गए, 2 हो गए, लेकिन यहाँ से अमोनियम आयन डिस्टर्ब हो गया, ये अमोनियम डिस्टर्ब हो गया, NH4 को भी एक ब्रैकेट में ले लो, ठीक। तो अमोनियम डिस्टर्ब हो गया, अमोनियम इधर कितने हो गए, 2, तो इधर भी आपको अमोनियम कितना करना पड़ेगा, 2। अब आप देख लो यहाँ से अमोनियम 2 हो गए, क्लोरीन कितने हो गए, 2, उधर देखो क्लोरीन 2 है, बेरियम 1 है, बेरियम 1 है, ठीक, हाइड्रोक्साइड 2, ये OH कितना हो गया 2, अमोनियम 2, अमोनियम 2, ये 2, और क्लोरीन के नीचे कुछ नहीं तो 1 मानेंगे, 2 इंटू 1 2, तो 2 क्लोरीन हो गए और बेरियम 1 हो गया। अब इसी रिएक्शन को ऐसे बनाने के बाद हम क्या करेंगे, हम इसको ठीक से लिखेंगे। ओके, आइए इसको ठीक से लिखते हैं, फाइनल रिएक्शन आइए हम आपको दिखाते हैं कैसे हम एग्जाम में लिखेंगे। यहां से कॉपी करो, B A O H whole twice plus two N H four C L, अब ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं, वो तो मैंने समझाने के लिए बताया था। B A gives B A C L two और साथ में क्या बनेगा, two N H four O H. Okay students, तो ये हो गया। और ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का भी एग्जाम्पल है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आयंस का एक्सचेंज हो रहा है। अभी आगे चल के आपको पढ़ाएंगे डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है, तब डिटेल में बताएंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।